मुख्यमंत्री ने पहले पुलिस भेज के वहां तुड़वाया, दंगा उस्कवाया, उसके बाद गोली चलवाया। आप छः बता रहे हैं, लल्लन टॉप की रिपोर्ट तो पच्चीस बता रही है कि मुफ्ती साहब पर भी थर्ड डिग्री अप्लाई की गई। थर्ड डिग्री समझते हैं, चोर है, क्रिमिनल है, आतंकवादी है, क्या है वो? एक मौलाना, एक मुफ्ती पर भी थर्ड डिग्री अप्लाई की जा रही है। हम खो देंगे मौलाना साहब को, बता दे रहे हैं, ये पूरी तरह से इनको मारने की साजिश है। धामी सरकार पे ये मुकदमा करेंगी, जब मामला कोर्ट में था तो धामी सरकार ने एक्शन क्यों लिया? सरकार पे क्यों? तो धामी खुद मुकदमे में जेल जाए, छः सात महीने की इनको जेल करवाओ। पिछली बार जवानों के खून से हाथ रंगा हुआ था, इस बार देश की जनता के खून से हाथ लगेगा, मुसलमान किसानों और मजदूरों के हम खून से हाथ रंगेगा।
नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं prb news. Haldwani में पिछले छह दिनों से कर्फ्यू लगा हुआ है और वहां के पुलिस प्रशासन पर और बीजेपी सरकार पर ये आरोप लग रहा है कि जानबूझकर एक धर्म के जो धार्मिक चिन्ह हैं उनको अवैध बताकर जो है वो वहां से हटाया जा रहा था, जिसके बाद जो है पुलिस प्रशासन और वहां के लोग आमने सामने हुए। अब तक इस हिंसा में छह लोग मारे गए हैं। इसके बाद भी लगातार महिलाओं की गिरफ्तारियां हो रही हैं और नेशनल मीडिया में एक खास समाज को जो है पूरी तरीके से बदनाम किया जा रहा है। इस मसले पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं बाल योगी महाराज जी। पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका।
अभी आपने कहा बदनाम किया जा रहा है, बदनाम किसको नहीं किया गया? ये दलाल मीडिया, चाटुकार मीडिया जो दलाली करती है, इनसे पूछना चाहिए ना कि मोदी जी से पूछिए, पप्पा से पूछिए कि दो करोड़ रोजगार क्या हुआ। किसान आके सड़क पे बैठा है, आपने किल लगवा दी। पहली बात तो आप ये बताइए कि जब फैसला चौदह फरवरी को था और फैसला आया नहीं, तो सरकार को कैसे मालूम चलेगा कि वो इलीगल है या इलीगल है? फैसला कौन करेगा भाई? दोनों पक्ष के सबूत रखे जाएंगे तब फैसला आता, लेकिन फैसला उस पर नहीं आया। मुख्यमंत्री ने पहले पुलिस भेज के वहां तुड़वाया, दंगा उस्कवाया, उसके बाद गोली चलवाया। आप छः बता रहे हैं, लल्लन टॉप की रिपोर्ट तो पच्चीस बता रही है कि पच्चीस लोग मारे गए, क्योंकि चार तो मासूम ही मारे गए हैं, चार तो मासूम लोग हैं,
अलग अलग रिपोर्ट्स के मुताबिक। हाँ,
चा, सोलह पंद्रह साल के बच्चे। तो कहीं ना कहीं अगर, और सबसे बड़ी बात, आप अपने ही देश से पलायन करना पड़ रहा है अपने ही लोगों को, क्योंकि भाजपा सर्टिफिकेट बांटती है कौन अब देश देश में रहेगा कौन नहीं रहेगा।
लेकिन उनका तो ये कहना है कि ये लोग तो
उनका नहीं, दलालों का कहना है, उनका छोड़ दो, दलालों का कहना है। पहली बात मैं मैं आपको बता दूं, तो गोबर खाने वालों की बात करने आए हो क्या?
बीजेपी के जो समर्थक हैं, नहीं, मुख्यमंत्री जी खुद कह रहे हैं कि ये लोग पत्थर फेंकने वाले हैं, किसी को नहीं बख्शा जाएगा।
मैं ये कह रहा हूं कि आप जब तक कोर्ट का फैसला नहीं आया तो आपके पत्थर खाने गए थे क्या वहां पे? क्यों करवाने गए थे वहां पे ये काम? वो सही अपना विरोध कर रहे हैं कि भाई जब आप हम जब आप हमको मारोगे तो हम पत्थर नहीं चलाएंगे। कल किसानों ने पत्थरबाजी की है जो आपने गोली चलवा दी।
कल किसानों ने पत्थरबाजी की जो आपने गोली चलवा दी, दलाली वाले काम बंद करिए आप अपने। अब पहली बात तो पुलिस है ही नहीं कोई, कई जगहों पे तो नंबर प्लेट नहीं है। अभी मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप मुझे रास्ते में मिले और मुझसे कहें कि मुझे आपका इंटरव्यू लेना है और कोई आपको जानता नहीं है, लोग मैं उनसे किसी से चार पांच लोग खड़े, मैं उनसे कह दूँ मैं आ रहा हूँ, अब मैं आपकी गाड़ी में बैठ के निकल जाऊँ, किस पे एफ कराएंगे हमारे यहाँ के लोग? क्या है गाड़ी नंबर, कौन ले गया हमें? इस
तो आप ये आरोप लगा रहे हैं कि जो पुलिस पहुंची है उनमें से
आपको बता दे कि मुफ्ती साहब पर भी थर्ड डिग्री अप्लाई की गई। थर्ड डिग्री समझते हैं? चोर है, क्रिमिनल है, आतंकवादी है, क्या है वो? एक मौलाना, एक मुफ्ती में अभी थर्ड डिग्री अप्लाई की जा रही है। हम खो देंगे मौलाना साहब को, बता दे रहे हैं, ये पूरी तरह से इनको मारने की साजिश है। कोर्ट सबसे पहले तो हमारे यहाँ के उलमाओं और मौलानाओं की इतनी सबसे बड़ी कमी रह जाती है।
क्या कमी है वो?
कमी ये है कि उन्होंने ज्ञानवापी में मीटिंग की और सो गए, कोई ठोस एक्शन नहीं ले पा रहे। या तो वो डर रहे हैं, अगर नहीं डर रहे हैं तो आप भी किसानों की तरह अपने आंदोलनों को लेकर बने, आप भी आंदोलन करें, आपको खालिस्तानी कह देगा, आपको भी आंदोलन करना पड़ेगा। जब बहुजन उतरे हुए हैं, सिख उतरे हुए हैं, तो मुसलमानों को भी उतरना चाहिए। क्यों नहीं उतर रहा है मुसलमान? और इतने माली मौलाना है, पता नहीं कहाँ है। मुफ्ती साहब पे थर्ड डिग्री अप्लाई की गई, करंट शायद करंट भी दिए गए, मारे भी, मारा भी गया। ये गलत, ये गलत नहीं है। इस तरह के काम करने के लिए एटीएस को रखा गया है। और, और सबसे बड़ी बात, अगर उन पर कोई जुर्म साबित हो तब ना। आप क्या उगलवाना चाह रहे हो जब तक तो कोई जुर्म ही साबित नहीं हुआ तो?
कई महिलाओं की गिरफ्तारी की भी बात चल रही है
किस मामले में?
इसी हल्द्वानी के मसले को लेकर के।
देखिए, मैं साफ सीधी बात कह रहा हूँ, जल्दी से जल्दी मौलाना मुफ्ती को और सभी विपक्षी पार्टियों को इस मुद्दे पे हाथ डाल देना चाहिए। Priyanka gandhi जी को हल्द्वानी का दौरा करना चाहिए और उनकी उनकी हक की आवाज़, न्याय की आवाज़ कोर्ट तक पहुंचानी चाहिए।
क्या विपक्षी पार्टियां हैं वो मजबूती से सामने आ पा रही हैं हल्द्वानी के मसले को लेकर के, या कहीं ना कहीं सेफ सेफ खेल रही है?
अभी तक अभी तक अभी तक तो ऐसा कोई रिपोर्ट आया नहीं है। अभी तक तो ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं आई कि हल्द्वानी के मुद्दे में कोई विपक्षी पार्टी का आदमी बोला है। सबको कोर हिंदुत्व की राजनीति करने में मज़ा आ रहा है। तो मेरा
जबकि छह दिनों से कर्फ्यू है और कई लोगों की मौतें हो चुकी हैं।
जबकि मेरा ऐसा मानना है कि आने वाले समय में इसका नुकसान भी हमें होगा, नुकसान भी होगा।
कैसा नुकसान होगा?
देखिए, कहीं ना कहीं आज इस देश में जो माहौल इस देश का आपने बना दिया है, godi media ने बना दिया है, क्या आपको लगता नहीं है कि इस देश में लोकतंत्र है कि नहीं है? आपने मुसलमानों पे गोली चलवाई, आपने छात्रों पे लाठी चलवाई, आपने जहां पे जो आपको मिला,
लेकिन godi media के पत्रकार ये कह रहे हैं कि अगर वो लोग पत्थर इधर से चलता है तो पुलिस प्रशासन क्या करेगी, वो तो कार्रवाई करेगी ना।
और जो गोली खा गई godi media का पत्रकार, वो
हम्म।
अभी किसान आंदोलन में godi media के पत्रकार को गोली लग गई, आज तक के रिपोर्टर को, वो क्या था? ये दलाल हैं, ये अपने दीन ईमान को बेच दिए, अपने रिपोर्टर तक को मरवा देंगे। बीजेपी के लिए कोई बड़ी बात नहीं, इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। ये लोग अपने ज़मीन ईमान खो दिए। लेकिन मैं आपको साफ साफ बता दूं, आप अगर गोली चलवाने का आदेश दे रहे हो तो आपको मैं कह रहा हूँ, मैंने कहा धामी पे मैं बातचीत हमारी हो रही है, कहीं ना कहीं हम इस मसले पीछे रह जा रहे हैं, किसान आंदोलन आ गया, नहीं तो हम धामी में मुकदमा करेंगे। धामी सरकार पे ये मुकदमा करेंगे, जब मामला कोर्ट में था तो धामी सरकार ने एक्शन क्यों लिया? सरकार पे क्यों तो धामी खुद मुकदमे में जेल जाए, छः सात महीने की इनको जेल करवाओ। और कहीं ना कहीं अगर ये सब काम करवाने पे हम लोग आ जाए, ऐसा नहीं है कि कोई सुनेगा नहीं, पर हम मजबूती से आ नहीं पा रहे हैं।
क्या लग रहा है उत्तर प्रदेश का नकल हो रहा है? जैसे उत्तर प्रदेश में बुलडोजर नीति को गोदी मीडिया ने सराहा, लोगों का एक लोगों का समर्थन मिला, तो क्या वही नियम हर जगह अप्लाई किया जा रहा है?
देखिए एक चीज बता, एक चीज बता दें,
हर मुख्यमंत्री पॉपुलर होना चाह रहा है,
आप आप एक चीज जान लो, आप सहोगे आपको डराया जाएगा, सीधी बात है। इससे ज़्यादा हम नहीं कुछ बोल सकते कि आप डरोगे तो आपको डराया जाएगा। और हर दिन कोई बाल योगी महाराज नहीं आ जाएगा चिल्लाने लड़ने के लिए, आपको अपनी लड़ाई खुद लड़नी पड़ेगी सड़कों पर।
तो लोगों से क्या आप गुजारिश कर रहे हैं?
मैं देखिए, मेरा मानना यह है कि अब लोग क्या करेंगे, वहाँ के आम आदमी तो खुद ही परेशान है, बाहरी जितने पैसे वाले मुसलमान हैं, वकील हैं, कोई पैसे से, वो ये सब मामलों को उठाए, उनके लिए लड़े और उनको न्याय दिलाए, अपने कौम के लिए वो भी आ गया है।
और जो विपक्षी पार्टियां हैं वो उनके लिए कुछ कहना चाहेंगे?
विपक्षी पार्टियों का, विपक्षी पार्टियों का, विपक्षी पार्टी
क्योंकि अगर वो इस तरह सामने नहीं आ पा रहे हैं तो मैसेज जा रहा है ना कि आप मजबूती से सामने नहीं आ रहे हैं।
इस वक्त देश में किसान आंदोलन, संसद ठप, बहुत से मुद्दे हैं, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि हल्द्वानी वाले मुद्दे पे विपक्षी पार्टियों को खुलकर बोलना चाहिए और कहीं ना कहीं धामी सरकार का विरोध करते हुए भाजपा के खिलाफ मोर्चा खोल देना चाहिए, सीधी बात है।
क्या लग रहा है बीजेपी ये 2024 के चुनाव को देखते हुए हिंदू मुसलमान करने का कोशिश कर रही है?
नहीं तो हर बार तो पिछली बार जवानों के खून से हाथ रंगा हुआ था, इस बार देश की जनता के खून से हाथ लगेगा, मुसलमान किसानों और मजदूरों के हम खून से हाथ रंगेगा, चुनाव तब भी जीतेंगे।
आप पुलवामा की बात कर रहे हैं।
भाई मैं क्या कह रहा हूँ आपको, तो आज तक जांच ना हो पाई तो बेशर्मी मत करिए। मैं आपको इतना कहना चाहूँगा कि आने वाले समय में आप जैसे लोगों को भी मारपीट के अगर अंदर कर दिया जाएगा तो वो बहुत बड़ी बात नहीं होगी, सीधी बात है।
तो वही सवाल होगा, क्या 2024 के चुनाव को देखते हुए हिंदू muslim करने की पूरी तैयारी है कि और सारा मुद्दा गायब हो जाए, कि सर आंदोलन ये मसला गायब हो जाए?
ये आज ये तैयारी ये तैयारी आज की नहीं है दलालों, ये तैयारी आज की नहीं है, बहुत पहले की। आप ही ने नूपुर शर्मा दिखाया था, आप ही ने और मस्जिद मस्जिद का खेत दिखाया था, आपने मदरसों पे तांडव दिखाया था, सब कुछ बहुत पुराने प्लान प्री प्लान्ड है और ये उसके अनुसार चल रहे हैं, लेकिन ये होने नहीं दिया जाएगा। अभी हम डरने वाले नहीं हैं और ना ही ऊपर वाले, ऊपर वाले से तो हमें उम्मीद पूरी है, कि वो इस तरह के जालिमों को जल्दी ही भगाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
हल्द्वानी में जो मामला है वो लगातार बिगड़ता जा रहा है। वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो लगातार
मुफ्ती साहब की जान खतरे में है, इतना मैं कहूँगा। उनके भी पक्ष में उनके वकील को परमिशन दी जाए और जिस हिसाब से उनको थर्टी दी, दी, दी जा रही है एक आलिम एक मौलाना को, गुलाम रसूल को, वो नहीं होनी चाहिए। ये निंदनीय है, हम इसी कड़े शब्दों में निंदा करते हैं।
तो मौलाना साहब जिनको थर्ड डिग्री दी जा रही है, कानून में ऐसा कहीं नहीं है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं एक अवैध और वैध होने का पूरा लड़ाई है। तो पुलिस प्रशासन जो है, वहाँ के एक मौलाना है मुफ्ती साहब, वो ये खबर आई है कि उनको थर्ड डिग्री टॉर्चर किया जा रहा है और इसको लेकर बाल योगी ने कह दिया है कि उनकी जान को खतरा है और इसलिए सभी लोगों को आगाह भी किया है, मीडिया को भी आगाह किया है कि ये नहीं होना चाहिए। और हल्द्वानी को लेकर के आ, मीडिया, नेशनल मीडिया से मसला अगर एक तरफा चल रहा है, जहां वहां के स्थानीय लोगों को कहीं कहीं बदनाम करने की कोशिश है, वो पत्थरबाजी वाली बात रख रहे हैं, लेकिन आखिर पूरा मसला क्या है, कैसे सरकार की तरफ से जो मंत्री हैं, जो मुख्यमंत्री हैं, वो किस तरह की बयानबाजी कर रहे थे और वहाँ के स्थानीय लोगों का ये कहना है कि कहीं ना कहीं हमारे धार्मिक चिन्हों को जानबूझकर जो है वो ढहा जा रहा था, इस वजह से लोग जो है और पुलिस प्रशासन जो है वो आमने सामने आ गई थी। कई पुलिस वालों पर आरोप लगा कि वो जो आए थे तो उनके पास नंबर प्लेट नहीं था। कई तरह के वीडियो चल रहे हैं, छः दिनों से कर्फ्यू लगा है, कई लोगों की जानें जा चुकी हैं, फिर भी आ, सरकार जो है वो कहीं ना कहीं एक तरफ बयानबाजी करती दिख रही है, एक तरफा कार्रवाई करती दिख रही है। आपको क्या लगता है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।